नमस्कार दोस्तों, हरे कृष्णा, राधे राधे। Vrat Vidhi Upay में सभी लोगों का स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आज हम देखेंगे घर पर दहीहंडी का उत्सव हम कैसे मनाएं, नंद उत्सव कैसे मनाएं। तो इसके लिए ना मैंने जो झूला लिया है उस झूले को ही डेकोरेट किया है। नंद उत्सव के दिन ठाकुर जी को झूला भी आप अलग से झूला सकते हैं, ये बहुत ही आवश्यक होता है। तो देखिए यहाँ पे मैंने थोड़ा सा ठाकुर जी को भोग लगा दिया है, स्नान करवा के बैठाया है। तो आप इस दिन पंचामृत स्नान करवा सकते हैं और कच्चे दूध से स्नान करवा सकते हैं। और दहीहंडी के लिए ना मैंने इस तरह से एक हंडी ले लिया है। तो देखिए कितना प्यार, मतलब आप जितनी अच्छे से सजा सके। इस दिन नंद उत्सव के दिन यहाँ पे नंद महाराज के यहाँ पे बहुत बड़ा प्रोग्राम हुआ था, बहुत बड़ा त्यौहार मनाया गया था, फेस्टिवल मनाया गया था और इस दिन बहुत ध्यान ध्यान पूर्ण किया गया था। तो इसी फेस्टिवल को बच्चे बहुत इंजॉय करते हैं, घर पर भी आप कर सकते हैं। लड़कों से, घर के जो लड़के हैं उनसे मटकी फुड़वाया जाता है, परंतु अगर आपके घर में छोटे बच्चे जो भी है, लड़का है चाहे लड़की है, वो मटकी फोड़ सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे मैंने एक चूड़ी यहाँ पे बांधा है और यही मटकी मेरे पास है, मैं यही दहीहंडी में लगाती हूँ। आप चाहे तो कच्ची मिट्टी का मटका लगा के उसको फोड़ के भी दहीहंडी का त्यौहार मना सकते हैं। तो मैं जो है घर के अंदर दहीहंडी नहीं फोड़ती हूँ, तो मैं इस तरह से दहीहंडी सेलिब्रेट करती हूँ। आप भी चाहे तो इस तरह से सेलिब्रेट कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरह से जो दही हाँ, हंडी हमने ले लिया है और इसमें अभी जो फ्रेश दही है वो भरेंगे। तो दही जो आपको भरनी है ना वो गाय का घी का बना, गाय का दूध का बना है तो सबसे अच्छा होता है, घर का बना है तो बहुत अच्छा होता है। बाकी अगर अवेलेबल नहीं हो पाता है तो कोई बात नहीं, जो भी दही आपको मिल जाता है अमूल का या किसी का, वो दही आप ले सकते हैं। तो देखिए मैंने ना अभी झूला की मदद से ही यहाँ पे जो दहीहंडी का जो हंडी है वो टांग दूंगी इस तरह से। तो एकदम परफेक्ट हाइट में जाके टांगा है, बहुत ही प्यारा, बहुत ही क्यूट सा लग रहा है। ठाकुर जी छोटे से, ठाकुर जी का दहीहंडी भी छोटा सा, तो बहुत ही प्यारा सा लग रहा है। तो आप चाहे तो यहाँ पे कोई लकड़ी वगैरह बांध के भी इस तरह से दहीहंडी टांग सकते हैं। मुझे तो मेरे झूला का जो हाइट है उसी में मेरा एडजस्ट हो जाता है, तो मैंने झूला में ही टांग दिया है। आ, तो दिया तो मैंने पहले ही प्रज्वलित कर लिया था ठाकुर को, ठाकुर जी को जैसे ही स्नान करके बैठाया वैसे ही। और इसके बाद धूप प्रज्वलित करेंगे। दहीहंडी का दही हंडी हमने ऑलरेडी टांग दिया है। ठाकुर जी को भोग आप ज़रूर लगा दें। और इसके बाद ना ठाकुर जी का जो बांसुरी होती है, अगर आपके पास ऐसे बांसुरी नहीं है तो आप जन्माष्टमी मैंने आज भी ला सकते हैं। जन्माष्टमी इस साल दो दिन है तो आज भी आप बांसुरी ला सकते हैं। तो इस तरह से जन्माष्टमी बांसुरी लाए, ठाकुर जी को अर्पण करें। और ये बांसुरी जो है रात की बारह बजे भी आप अर्पण कर सकते हैं। नेक्स्ट डे दहीहंडी के दिन वही बांसुरी से हम दहीहंडी को फोड़ेंगे। तो इस तरह से देखिए हमें सात बार इस तरह से दहीहंडी को फोड़ने का जैसे शगुन होता है इस तरह से करना होता है। और इसके बाद मैं ये दहीहंडी फोड़ती नहीं हूँ, इसको नीचे उतार देती हूँ। तो देखिए इस तरह से बड़े ही प्रेम से धीरे धीरे आप दहीहंडी को नीचे उतार ले। मैंने रेड रिबन से बांधा है, आप चाहे तो फूल माला से भी बांध सकते हैं। तो दहीहंडी का भोग सबसे पहले ठाकुर जी को हम लगाते हैं। बांसुरी को थोड़ा सा एक साइड कर ले, थोड़ी सी जगह बना ले और जो ठाकुर जी का जहाँ पे आप पूजा किए हो वहीं पे भी बना मना सकते हैं। मैंने तो यहाँ पे बहुत ही छोटी सी जगह पे दहीहंडी का उत्सव मनाया है और आप भी ऐसी छोटी सी जगह पे सजा के मना सकते हैं। सबसे पहले ठाकुर जी को भोग लगाए और उसके बाद ये दही जो है सभी में बांट दिया जाता है, घर के बच्चों में बांट दिया जाता है। बच्चे इस प्रोग्राम को बहुत एंजॉय करते हैं और घर में एक उत्सव होता है। इस दिन कड़ी चावल का प्रसाद भोग बनाया जाता है और सुबह सुबह ये दहीहंडी का त्यौहार जो है मनाने के बाद आप कड़ी चावल बनाएं, ठाकुर जी को दोपहर का भोग लगाएं और कई सारे लोग इस दिन छप्पन भोग भी लगाते हैं। तो जैसे आपके यहाँ प्रचलन है, जैसा आपका सामर्थ्य है, उस हिसाब से आप चाहे तो फल मिठाई का भोग भी लगा सकते हैं, दही का भोग लगाएं और दहीहंडी का उत्सव पालन करें। दोस्तों वीडियो कैसे लगी ज़रूर बताना, अच्छा लगा है तो लाइक करें, शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके रखना बिल्कुल ना भूलें। कान्हा की इस परिवार का हिस्सा बने और कान्हा जी का बहुत ही प्यारा प्यारा क्यूट क्यूट सा वीडियो आपको देखने के लिए मिल जाएगी। दोस्तों जन्माष्टमी संबंधित सारे वीडियोस चैनल पे अपलोडेड है, आप चाहे तो वो सारे वीडियोस चेक कर सकते हैं। जन्माष्टमी का प्लेलिस्ट में जाके भी आप चाहे तो चेक कर सकते हैं। कोई भी क्वेश्चन रहेगा मैं पूरी कोशिश करूंगी आपके सभी सवालों का जवाब देने के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सभी लोगों को happy Janmashtami, happy dahi handi, Radhe Radhe, bye bye दोस्तों, टेक केयर।